हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel sharma teaching point के ऊपर। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा चर्चित टॉपिक है कोरोना वायरस के ऊपर, ठीक है। कोरोना वायरस क्या है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा ब्रीफली, जो जहां तक मैंने इस पर रिसर्च की है और जहां तक मुझे अभी तक पता चल पाया है वो मैं आपके साथ न्यूज़ साझा करूंगा, ठीक है। और इससे पहले फ्रेंड मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जो साइड में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें, ठीक है, ताकि हमारे जो भी अपडेट्स है, जो भी नोटिफिकेशन है वो आप तक आती रहे। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं study about corona virus. Corona virus क्या है, ठीक है। देखिए, सबसे पहले तो इसके नाम से पता लग रहा है, ये जो इसका नाम है कोरोना वायरस, इसके नाम से पता लग रहा है कि ये वायरस है, ठीक है। अब जो ये वायरस है ये फैला कहाँ से है? ये चाइना से फैला है। कहाँ से फैला ये? चाइना से फैला है। चाइना में कौन से शहर से फैला ये? वुहान शहर से फैला है, ठीक है। चाइना में ये जो वायरस है ये वुहान शहर से फैला है। वुहान शहर में इसका पहला मरीज पाया गया था, ठीक है। अब जो फिलहाल की जो इसकी कंडीशन है, जो करंट अपडेट जो है उसके अंदर क्या है कि इसमें 28 से भी ज़्यादा देश संक्रमित हो चुके हैं, ठीक है। 28 से भी ज़्यादा देशों में ये वायरस जो वो फैल चुका है, ठीक है। और जो इंटरनेशनल हमारी जो हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है W H O, W H O जो हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ये जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो किसी भी डिजीज़ को उसके रिसर्च के हिसाब से उसको फिर रैंकिंग देती है कि ये कैसी है। तो उसने इस कोरोना वायरस की डिजीज़ को वैश्विक महामारी के तौर पे इसे घोषित कर दिया है। यानी कि जो कोरोना जो है वो काफ़ी सीरियस मैटर हो चुका है। तो जो डब्ल्यू एच ओ है उसने ये कह दिया कि ये एक वैश्विक महामारी है, ठीक है। अब देखिए कोरोना वायरस फैलता कैसे है। कोरोना वायरस जो होता है वो प्राणियों से मनुष्यों में फैलता है, ठीक है। जैसे मान लो प्राणी जैसे जैसे कि जो जीव जंतु हैं, ठीक है, जैसे मान लो कोई कुत्ता बिल्ली है, ठीक है, पेट जो होते हैं कुत्ता बिल्ली, ठीक है, मुर्गा जो है, मुर्गा वगैरह जो होते हैं, इनसे जो है वो मनुष्य में फैलता है, ठीक है। इससे पहले भी कोरोना वायरस, ये ऐसा नहीं कि नया है, इससे पहले भी एक बार 1900 वाले सन में कोरोना वायरस के जो सिम्टम्स है वो देखे गए थे, ठीक है। लेकिन वो क्या था, वो इतना बड़ा कोरोना वायरस नहीं था, लेकिन जो अब का जो अपडेट है वो काफ़ी डेंजरस बताया जा रहा है, ठीक है। और जो कोरोना है, अब हम बात करते हैं कोरोना, कोरोना इसकी जो नाम है वो कोरोना ही क्यों पड़ा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इसकी जो स्ट्रक्चर है कोरोना की वो कुछ इस तरह से, देखिए ये थ्री डी में आपको दिखा नहीं पाया, लेकिन कुछ इस तरह स्ट्रक्चर है इसकी। तो इस तरह स्ट्रक्चर है तो आप जैसे देखेंगे कि इसके ऊपर जो है ये इसे क्राउन टाइप में है। देखिए कोरोना का मतलब होता है क्राउन, ठीक है। कोरोना एक लैटिन वर्ड है जिसका इंग्लिश में मतलब है क्राउन। अब क्राउन क्या होता है, राजा के सिर पे जो ताज होता है उस पर आपने देखा होगा ऐसी स्ट्रक्चर्स होती है, है ना, ऐसी स्ट्रक्चर्स होती है। तो इस पर ऐसी स्ट्रक्चर्स हैं, इन स्ट्रक्चर्स की वजह से इसका नाम जो है वो क्या पड़ा है, कोरोना पड़ा है, यानी कि ताज, यानी कि ताज जैसी जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, कोरोना की जो स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो ये था इसके बेसिक डेफिनेशंस कोरोना के बारे में, ठीक है। तो ये जो कोरोना है ये एक महामारी घोषित हो चुका है, अट्ठाईस से भी ज़्यादा देश इससे संक्रमित है। पहला मरीज वुहान शहर में पाया गया और वो मरीज कहते हैं कि चमगादड़ का सूप पीने से उस मरीज का जो वायरस है वो फैला था, ठीक है। अब इसमें ऐसा नहीं है कि मतलब ये जो वायरस है ये आपको पता लगे कि ये इस बंदे में ये वायरस है, ठीक है। कई केसेस ऐसे भी आए हैं जिन्हें कुछ भी नहीं था लेकिन फिर भी उनके अंदर वायरस जो है उसके सिम्टम्स एक्टिव पाए गए थे, ठीक है। तो अपनी जो सावधानी है वो पूरी बरतें। उसके बाद है इसके लक्षण क्या है, यानी कि किसी को वायरस है तो उसके लक्षण क्या होगा।
तो इसके लक्षण है, या तो आपको बुखार होगा, ठीक है, फीवर होगा, या आपको खांसी होगी, या आपको ब्रीथिंग डिफिकल्टीज होगी। ब्रीथिंग डिफिकल्टीज के अंदर क्या है कि आपको सांस लेने में दिक्कत होगी, ठीक है, आपको खांसी होगी, बुखार होगी, सांस लेने में दिक्कत होगी, उसके बाद में हो तो न्यूमोनिया आपके बन सकता है, ठीक है। न्यूमोनिया बनने के बाद में आपके एक डिजीज़ और हो जाएगी जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट डिजीज़ है, जो है SARS, S A R S. SARS का मतलब है सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है। क्या नाम है इसका? Severe acute respiratory syndrome. तो ये जो सार्स जो बीमारी है ये फैल जाती है। उसके बाद में आपका हो सकता है किडनी फेलियर हो जाए। किडनी फेलियर के बाद में क्या होता है, इसकी कोई भी वैक्सीन है नहीं, तो इससे आपकी जो डेथ है वो हो सकती है, ठीक है। यानी कि सबसे पहले फीवर, कफ, ब्रीथिंग डिफिकल्टीज, ठीक है, breathing difficulties, pneumonia, severe acute respiratory syndrome, SARS और किडनी फेलियर और डेथ, ठीक है। ये इसकी क्या सारे सारे सिम्टम्स हैं। किसके हैं ये सिम्टम्स? कोरोना वायरस के हैं, ठीक है। अब बात आती है कोरोना वायरस जो है वो फैलता कैसे है, ठीक है। ये तो थे इसके सिम्टम्स। अब क्या है, कहाँ से पाया गया, कितने देश इससे संक्रमित है, क्या कुछ इसका स्टेटस है, कैसे फैलता है, इसे कोरोना ही क्यों बोला जाता है, ठीक है, इसके लक्षण क्या है, वो तो मैंने आपको बता दिए। अब हम बात करते हैं ये फैलता कैसे है। सबसे पहली बात है, कोरोना जो है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। कब फैलता है? जब जब उन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है ना वो छः फीट से कम हो, ठीक है। खास बात यह है, जैसे मान लो यहाँ पे पर्सन नंबर वन खड़ा है, यहाँ पे पर्सन नंबर टू खड़ा है, अगर ये जो बीच की ये जो डिस्टेंस है वो छः फीट से यानी सिक्स फीट से लेस हो तो वो वायरस जो है वो उनके अंदर एक्टिवली फैल सकता है, ठीक है। वो कब फैलेगा? जब वो एक व्यक्ति उससे संक्रमित हो, ठीक है। ऐसे नहीं कि मतलब दो स्वस्थ व्यक्ति खड़े हैं छः फीट से कम दूरी पे तो उनमें वायरस होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर एक संक्रमित व्यक्ति है वो दूसरे असंक्रमित व्यक्ति से छः फीट से कम दूरी पे खड़ा है तो ये वायरस फैलने के चांसेस होते हैं, ठीक है। और दूसरी बात है, ये संक्रमण होता कैसे? तो भाई ये संक्रमण जो है वो फेफड़ों से निकले हुए तरल से होता है, ठीक है। तरल क्या होता है? फेफड़ों से निकलने वाला तरल होता है जो हमारे विषाणु होते हैं, बूंद बूंद वाले विषाणु। जैसे आपने देखा होगा आपको जब छींक या खांसी आती है तो आपके जो फेफड़े हैं वहां से लिक्विड पदार्थ निकलता है, ठीक है, लिक्विड पदार्थ निकलता है, तो वो क्या है, वो फेफड़ों से निकला हुआ तरल है। जैसे खांसी छींक के अंदर आपने देखा छोटे छोटे ऐसे ऐसे बूंदें आती है, है ना, जो छोटे छोटे जो ड्रॉपलेट्स आते हैं वो क्या आपके फेफड़ों से निकले हुए तरल हैं, फेफड़ों से निकला हुआ लिक्विड है वो, ठीक है। उससे ये जो वायरस है ये संक्रमित होकर फैलता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है जब भी आपको खांसी या छींक आए तो आपको ये जो तरल विषाणु बूंद है इनको नीचे नहीं गिरने देना है, इनको आपको हैंकी से ढकना है, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जब भी आपको खांसी छींक आए तो आपको अपने मुंह को साफ रुमाल से ढकना है, ठीक है, ताकि ये जो वायरस है ये आगे ना फैल पाए, ठीक है। उसके बाद इसकी बचाव के क्या उपाय हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका बचाव पहली बात तो ये है कि ये बात अंडरलाइन करने वाली है कि इसकी कोई भी वैक्सीन अभी तक नहीं बनी है, ठीक है। आपने देखा होगा यूट्यूब पे काफ़ी वीडियोस आ रही है जो कि काफ़ी फेक है, ठीक है। ये काफ़ी फेक वीडियोस है यूट्यूब की कि इसका जो वैक्सीन है वो बन चुकी है, ये वो ये वो, ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है इसकी अभी तक कोई भी वैक्सीन इसकी तैयार नहीं हुई है। लेकिन हाँ, इसका एक रामबाण इलाज है, वो ये है कि हम इसको फैलने से रोक सकते हैं। सबसे पहले तो फ्रेंड मैं आपको बताऊंगा कि फैलने से कैसे रोकेंगे। देखो, सबसे पहले तो हाथों को कम से कम भाई 20 सेकंड तक धोएं, ठीक है। हाथों को 20 सेकंड तक धोओगे तो उससे क्या है कि आपके जो जितने भी जो कीटाणु विषाणु जीवाणु है वो सारे सारे निकल जाएंगे, बैक्टीरिया वगैरह हाथों के। अब धोना किससे है? धोने हैं साफ पानी से और साबुन से, ठीक है। अगर जब बात आती है भाई साबुन और साफ पानी ना हो तो, तो आप क्या करो, सिक्सटी परसेंट एल्कोहलिक सैनिटाइजर आता है, ठीक है। साठ परसेंट जिसमें अल्कोहल होती है, वैसे सैनिटाइजर आता है। सैनिटाइजर जो होता है वो एक लिक्विड होता है जिससे आप हाथों को धो सकते हैं, ठीक है। उसमें क्या आपको साबुन और पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। आप उससे आप क्या करो, अपने साबुन लगा के, सॉरी साबुन नहीं, सैनिटाइजर से आप अपने हाथ धो। सैनिटाइजर कौन सा लेना है, मेडिकल वाले को बोलना है भाई जिसमें सिक्सटी परसेंट अल्कोहल होता है वही सैनिटाइजर दो हमें, ठीक है। अब फिर बात आती है और बचाव क्या है, तो बचाव है कि चेहरे को ना छुएं, ठीक है। भाई चेहरे को हम बार बार छुएंगे ना तो क्या होता है कि जो हाथ है वो हम अलग अलग जगह लगाते हैं, ठीक है। जैसे कि किसी से हमने हाथ मिलाया, हैंडशेक किया, या फिर हमने कहीं मान लो अपने ट्रैवल कर दिया तो ट्रेन के डंडे वगैरह को हम पकड़ते हैं, ठीक है। तो उस वजह से क्या है उसके स्टैंड वगैरह को पकड़ते हैं, कहीं भी हम ग्रिल को छूते हैं, तो इस वजह से क्या है, हो सकता है कि उस वायरस के सिम्टम्स आपके हाथों पर हो। तो अगर आप उससे अपने चेहरे को छुएंगे तो चेहरे को छूने से क्या है कि वो वायरस जो है वो आपके अंदर इंजेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो ये इसका था थर्ड उपाय। फोर्थ उपाय क्या है, यूज टिश्यू। टिश्यू कब यूज़ करना है, जब आपको मान लो खांसी या छींक आ रही है तो उसको आपको खांसते या छींकते वक्त आपको टिश्यूज़ का यूज़ करना है, ठीक है। आप अगर टिश्यूज़ का यूज़ करें तो आपके क्या होगा, जो मैंने यहाँ पे बताया, जो फेफड़ों से जो तरल पदार्थ निकलता है विषाणु बूंद, वो इस टिश्यू में आ जाएंगी और ये टिश्यू आप बाद में डस्टबिन में इसको डस्टबिन में इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो ये जो विषाणु है वो इस डस्टबिन में आ मतलब आप डाल सकते हो टिश्यू के मदद से। अगर आपने टिश्यू यूज़ नहीं किया तो क्या होगा, वो हवा के अंदर फैल जाएगा और ये जो वायरस है वो भाई हवा से ही फैल रहा है, ठीक है। तो इससे आपको क्या करना है, बचाव करना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको लगभग समझ में आ गई होगी। ये थी कोरोना वायरस की बेसिक सी डेफिनेशंस और इसके बारे में जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिए, ये जो जानकारी है, जहाँ तक मेरी रिसर्च पॉसिबल हो पाई है वो जानकारी है। आपका अपना ये फ़र्ज़ बनता है कि आप अपने आस पड़ोस रहने वाले लोगों को और सभी को इसके बारे में जागरूक करें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों की ज़रूर मदद करेंगे, क्योंकि हम जो हैं यूथ लोग हैं इंडिया के, और इंडियन यूथ लोगों का काम होता है, इंडियन यंगस्टर्स का काम है कि वो दूसरे लोगों को इससे इसके लिए इंस्पायर करें, इसके लिए लोगों को एडवाइस दें, ठीक है। क्योंकि हम अगर ये एडवाइस नहीं देंगे तो कौन देगा एडवाइस, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching.